इस वीडियो में बात करने वाले है RRB NTPC 2019 का जो वेकंसी है उसका अभी लेवल 5 का रिजल्ट कहां तक महुंचा है और कौन से जोन का टैपिंग का रिजल्ट आ गया है और किस जोन का भी आना बागी है तो दीके अगर इस सेडियूल को देखा जाये तो यहां पर लिखा और कहीं बागी है यहां पर थे यहां पर यहां पर देखेंन है तो फानल सेम्च न बागी आए सान्हादिक न खिछा के आसे पेंगा है प्रेशक नो लिखा आप मेंट मैंड हो नियोगा अगर बात करें तो अभी कुछ ऐसा जोन है जिसका टाइपिंग का रिजल्ट भी नहीं है अगर उसमें से देखा जाए तो आरभी मुंबई उसके धुपाल एहमदाबाद गोरकपूर और गुवाटी यह पांच जोन ऐसा है जिसका अभी तक आपको टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट भी नहीं है ठीक है और इसको देखें इसको तो यहां पर लिखा हुआ है रिजल्ट आने की समाबना है मतलब लिखा हुआ है यहां पर थार्ड वीक आप नुवंबर अब टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट पहले आप डिकलियर किया जाएगा उसके कुछ दिनो बड़े 24 नौबर भी खतम हो गया और कुछ अप्डेट यहां कल फ्राइडे है उसके बाद फिर वीकेड इस्टाट हो जाएगा तो इसके हिसाब से पता नहीं कब तक यह रिजल्ट डिकलियर करेगा टाइपिंग का उसके फिर यह पांच जून का कब जाकर रिजल्ट आए यह लोग पता नहीं यहां पर लिखावा नहीं कि फूर्थ वीक ओप मार्च दोवजर ताइस ऑनवार्स तो पता नहीं यह लोग मैं भी लेके चला जाए यह जून भी लेके चला जाए जब देखे लबात करते हैं यहां पर टाइपिंग का इतने सारे जोन का जो से कि यहां पर अजमेर चन्नाई सिलिगूरी वुबनेश्वर का जो मतलब सौर्ट लेस्टेट है वह डीवी का कॉल लेटर डाउनलोड कर सकते ही अपडेट है और बाकी जो अपडेट यहां पर लेवल सिक्स के लिए है ठीक है इतने सारे जो लेवल है यहां पर जो लिखा अपको कुलकाता का रिजल्ट कर लिए अपडेट किया गया है फिर माल्दा का जमू का लिकंदराबाद का और आज आपको थ्रिवहनंत पूरम का रिजल्ट आ गया है और राची विलासपूर चंडिगर बैंगलूड और मुझभरपूर तो यह आपको जो है अगर देखा जाये तो इतने सारे रवी है जिसका लेबल five का बाकि यह पान्च और भीसा जिसक का है इसका रिजल्ट भी नहीं आया है तो जल्द से जल्द डेक्लियर करना चाहिए और भी को इतना हमें नहीं लेना चाहिए ठीक है सबसे पहले जैसे यह सीविटी टू के बाद क्या हुए ना हर और भी अपना अपना यह करवा रही है अब आपना अग्जाम तो फिर दीले होने का क्या मतलब है इसे के चन्नहीं फास्ट कर रहा है मतलब और भी सारे फास्ट कर रहें पर यहां भी टैपिंग टेस्ट हुआ था और यह तो यह लोग तो रिजल्ट दे सबसे ज्यादा लेट इसी का हुआ था द्यू टू फ्लर्ड के वज़े से लेट वह था तो टैपिक टेस्ट इसका भी ओल्मस्ट 45 डेस हो चुका है लेकिन रिजल्ट कुछ आया नहीं है उसके बाद अभी टैपिंग का रिजल्ट आएगा फिर जाकर उसको आपको कुछ दिन स्टेडियूल पे अपना काम कर पाएगी आई होप हम लोग इसी उमीद से करें हैं कि जल्द से जल्द रिजल्ट क्योंकि बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट हो गया है और कंडिट बहुत ज्यादा मतलब जितना ज्यादा कुछ चीज़ों मतलब जितना जल्दी आपका उमीद भी जुड़ जाता है और फिर हम लोग दूसरे एक्जाम में फोकस नहीं कर पाते हैं तो पता नहीं जल्द से जल्द रिजल्द करना चाहिए और यह पांच जोन का तो टैपिंग टेस्ट रिजल्ट आना चाहिए उमीद करते हैं कि कल साहित इसमें से कुछ जोन का रिजल्ट आजा या सभी का चाहिए तो और अच्छा है बाकि जो भी अपडेट होगा तो हम लोग डिसकस करने वाले हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और इस वीडियो को सेर केजिए वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा बाकि जो भी कटप का प्रेडिक्शन क्या गया मेरे द्वारा देखें मैच कर रहा है जो भी बाकि आरवी कर आना बाकि है थाइक यू सो मुच फर वाचिंग दिस वीडियो गौड ब्रेस यौल उमीद करते हैं जल से जल सारे वूट का रिजल्ट आए बाकि लेवल 3 लेवल 2 भी बाकि है तो उसका भी